एक छोटे से गांव में रहमत नाम का एक आदमी रहता था। रहमत के पास जीवन की बुनियादी ज़रूरतें भी नहीं थीं, लेकिन उसके दिल में हमेशा उम्मीद की रोशनी जलती रहती थी। वह दिन भर मेहनत मजदूरी करता, कभी किसी के खेतों में काम करता और कभी लकड़ियां काटकर बेचता। रहमत की पत्नी आयशा भी घर के कामकाज के अलावा दूसरे घरों में सफाई का काम करती ताकि घर का खर्च चल सके। रहमत और आयशा के तीन बच्चे थे जो शिक्षा से वंचित थे क्योंकि उनके पास स्कूल की फीस भरने के पैसे नहीं थे। लेकिन रहमत ने कभी हिम्मत नहीं हारी। वह हमेशा अपने बच्चों से कहता कि एक दिन अल्लाह उनकी मेहनत का सिला जरूर देगा। एक दिन गांव के पास एक बड़े कारोबारी व्यक्ति की गाड़ी खराब हो गई। रहमत ने बिना किसी मुआवजे के उसकी मदद की और गाड़ी को ठीक किया। वह कारोबारी व्यक्ति, जिसका नाम अहमद था, रहमत की मदद और उसकी ईमानदारी से बहुत प्रभावित हुआ। उसने रहमत से उसके हालात के बारे में पूछा और जब उसे पता चला कि रहमत के बच्चे शिक्षा से वंचित हैं, तो अहमद ने उन बच्चों की शिक्षा का खर्च उठाने का वादा किया। रहमत के लिए यह किसी ख्वाब से कम नहीं था। उसके बच्चे स्कूल जाने लगे और रहमत और आयशा की जिंदगी में उम्मीद की नई किरण पैदा हुई। अहमद ने रहमत को अपने कारोबार में एक मामूली नौकरी भी दे दी, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति कुछ बेहतर हो गई। रहमत ने अपनी जिंदगी की मुश्किलों को अल्लाह का इम्तिहान समझकर स्वीकार किया था और आज वही मुश्किलें उसके लिए रहमत बनकर आईं। गांव के दूसरे लोग भी रहमत की कहानी सुनकर मेहनत और सब्र की अहमियत को समझने लगे। वक्त गुजरता गया और रहमत के बच्चे शिक्षा प्राप्त करके अपने माता पिता का सहारा बने। गांव में रहमत की मिसाल दी जाती थी कि मेहनत और उम्मीद कभी बेकार नहीं जाती। इस तरह रहमत और उसके परिवार की जिंदगी में खुशहाली आ गई और उनकी कहानी गांव वालों के लिए एक मिसाल बन गई कि अगर दिल में यकीन हो और मेहनत की जाए तो अल्लाह कभी मायूस नहीं करता।